Hi friends, आज मैं बनाने वाली हूँ tomato pasta. तो शुरू करते हैं इसकी recipe. देखिए आप लोग, पहले हम गर्म पानी करने रखेंगे, उसके बाद उसमें हम डालेंगे एक कप बड़े कप Pasta. उसके बाद एक स्पून तेल डालने के बाद उसको अच्छे से चार से पाँच मिनट तक उबालेंगे। उसके बाद उसको छान लेंगे। पहले हम छोटे दो टमाटर ले लेंगे, उसके बाद दो चार लहसुन की कली डाल देंगे। उसके बाद हम लोग अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के अच्छे से इसको प्यूरी करेंगे, क्योंकि उसके टमाटर के छिलके मुंह में नहीं आना चाहिए। अच्छे से ग्राइंड करना इसको, ऐसे करना जैसे मैंने करा सेम ऐसे करना। उसके बाद अच्छा लगेगा, नहीं तो इसके टमाटर के छिलके मुंह में आ जाएंगे। इसके बाद हम एक कढ़ाई गरम करने रखेंगे, उसमें तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे लगभग। उसके बाद अच्छे से देखेंगे गरम हो गया। उसके बाद हम लोग प्यूरी करा हुआ थोड़ा इधर उधर फैला देंगे। फिर उसके बाद प्यूरी करा हुआ टमाटर उसमें डाल देंगे ऐसे। और जो मिक्सी के जार में थोड़े से पानी डाल के उसको अच्छे से हिला के वो सब भी डाल देंगे उसमें। डालने के बाद उसको अच्छे से हिलाएंगे। देखिए ऐसे हिलाएंगे उसको अच्छे से। पहले तो ऐसे ही लगेगा जब तक ये पका नहीं। उसके बाद हिलाने के बाद थोड़ी देर हिलाने के बाद इसमें हम लोग डालेंगे अपने स्वाद अनुसार नमक। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। देखिए मैं इतना ही डाल रही हूँ, वो आपको कम ज़्यादा आपकी मर्ज़ी, आपको जैसा खाना आप ऐसा डाल सकते हैं। उसके बाद अच्छे से हिलाएंगे हम लोग। हिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। देखिए गाइस, इस सिंपल से Ingredients है, बस एक लाल मिर्च और नमक। लाल मिर्च भी आप लोग तीखा मिर्चा जैसे खाना चाहते हैं आप ऐसे डाल सकते हैं। आपको जैसा तीखा अच्छा लगता है तो थोड़ा ज़्यादा, कम खाना है तो कम। इसके बाद हम लोग इसको अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद थोड़ी देर इसको हम सिम गैस में लगभग तीन से चार मिनट इसको सिम गैस में पकने देंगे, क्योंकि टमाटर थोड़े कच्चे हो जाएंगे तो अच्छा taste नहीं आएंगे। उसमें थोड़ा सा हम लीट लगा देंगे इसका। उसके बाद जो हमने Pasta बॉईल करके रखे हैं इसको ऐसे हम लोग खोल देंगे। देखिए चार से पाँच मिनट लगभग पकाने के बाद आपको ऐसे खुले खुले मिलेंगे। ज़्यादा पकने से भी चिपक जाते, अच्छे नहीं लगते। ऐसे खुले खुले होने से अच्छे से taste आते हैं।
तीन से चार मिनट पकने के बाद हम इसका ढक्कन खोल देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है और इतना अच्छे से पक गया है। देखिए अच्छे से पक गया, उसको थोड़ी देर ऐसे हिलाएंगे। हिलाने के बाद अच्छे से मसाला मिक्स करेंगे, ठीक है। अच्छे से मसाला इसको फ्लेम इसका तेज़ कर देंगे, क्योंकि अब कम गैस में इसको पकाया। हम इसका फ्लेम तेज़ करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे Pasta डालेंगे। अब इसको देखिए, एक मिनट मैं Pasta लेके आ रही हूँ। हाँ, ऐसे ये वाले Pasta में ऐसे डाल देंगे, Pasta डाल देंगे। अलग से हम थोड़ा सा Pasta रख रहे हैं क्योंकि गाइस मेरे बेटे के लिए वो अलग से है। ऐसे उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद एकदम से कलर उसका देखिए कितना अच्छा सा आ गया इसका कलर। देखिए इजी recipe सर। देखिए गाइस इसको बनाने में भी इजी और खाने में ज़्यादा अच्छा taste लगेगा। ज़रूर आप लोग ट्राई करिए इसको बनाने के लिए। देखिए एकदम से कलर देखिए इसका कितना अच्छा लग रहा है। आप ऐसे ही घर में सिंपल से ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। आप विश्वास करिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। और आप recipe ट्राई करिए, अच्छा लगेगा तो Like करिए, Subscribe करिए
और बेल आइकन को प्रेस करिए।